नमस्कार, स्वागत है आपका खबरें इंडिया में। इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल के पंद्रहवें सीजन के लिए खिलाड़ियों की नीलामी शुरू हो गई है और सबसे पहले भारतीय क्रिकेट टीम के सलामी बल्लेबाज शिखर धवन के लिए बोली लगाई गई। धवन को पंजाब किंग्स ने 8.25 करोड़ रुपए में खरीदा, जबकि श्रेयस अय्यर को कोलकाता नाइट राइडर्स ने 12.25 करोड़ रुपए में खरीदा। आईपीएल की नीलामी ने इस बार सबको इसलिए भी चौंकाया क्योंकि चेन्नई की टीम से खेलने वाले सुरेश रैना को कोई खरीदार नहीं मिला। श्रेयस आज इस सीजन के आईपीएल में अभी सबसे महंगे बिके हैं। नीलामी से पहले ही श्रेयस अय्यर पर सबकी नजरें थी और इस बार बाजी मारी कोलकाता नाइट राइडर्स ने। उनका बेस प्राइस दो करोड़ रुपए था। दिल्ली, बेंगलुरु, कोलकाता ने अय्यर के लिए बोली लगाई और बाद में केकेआर ने अय्यर को 12.25 करोड़ रुपए में खरीद लिया। आईपीएल में श्रेयस अय्यर की गिनती सफलतम बल्लेबाजों में होती है, लेकिन बीते दो सीजन में वो कुछ खास प्रदर्शन नहीं दिखा पाए थे। बीते साल दिल्ली कैपिटल्स ने उनसे कप्तानी लेकर ऋषभ पंत को सौंप दी थी। माना जा रहा था कि दिल्ली कैपिटल्स अय्यर को रिटेन कर लेगी। शिखर धवन का बेस प्राइस दो करोड़ रुपए था। पिछले सीजन में शिखर धवन दिल्ली कैपिटल्स के लिए इस लीग में खेल रहे थे। भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को गुजरात टाइटंस की टीम ने 6.25 करोड़ रुपए में खरीदा। शमी के लिए आरसीबी और गुजरात टाइटंस के बीच बिडिंग वॉर हुई, लेकिन आखिरकार गुजरात ने उन्हें खरीदा। हालांकि इसके बाद चेन्नई और आरसीबी के बीच फैफ ड्यूप्लेसिस की खरीद पर बोली लगती गई और आरसीबी ने अफ्रीकी बल्लेबाज को सात करोड़ रुपए में खरीदा। इस बार वह आरसीबी के लिए खेलते दिखाई देंगे। पंजाब की टीम ने धवन के बाद दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी कगिसो रबाडा पर भी अपनी तिजोरी खोली और उन्हें 9.25 करोड़ रुपए में खरीदा। अब तक चेन्नई की ओर से खेलने वाले सुरेश रैना के लिए आईपीएल की नीलामी निराशा भरी रही। रैना को इस बार किसी भी टीम ने नहीं खरीदा। रैना का बेस प्राइस दो करोड़ रुपए रखा गया था। इसके अलावा ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर स्टीव स्मिथ भी इसी फहरिस्त में शामिल रहे और किसी ने उनके लिए बोली नहीं लगाई। आइए अब जानते हैं कि डेविड वार्नर किसकी ओर से खेलेंगे। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज डेविड वार्नर को इस बार दिल्ली कैपिटल्स ने खरीदा है। दिल्ली की टीम ने वार्नर को 6.25 करोड़ रुपए में खरीदा। वार्नर की नीलामी पर इसलिए भी सबकी नजरें थी क्योंकि बीते सीजन में उनसे सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की कप्तानी वापस ले ली गई थी। इसको लेकर वार्नर ने सार्वजनिक तौर पर अपना दुख भी जाहिर किया था। उम्मीद की जा रही थी कि वार्नर को इस बार कई टीमें अपने पाले में करने की कोशिश कर सकती हैं और उनके लिए ऊंची बोली लगेगी। हालांकि ऐसा कुछ नहीं हुआ। दिल्ली कैपिटल्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच वेस्टइंडीज के खिलाड़ी शिमरान हिटमायर को लेकर काफ़ी देर तक बोलियां लगती रहीं। हालांकि आखिर में राजस्थान रॉयल्स ने 8.5 करोड़ रुपए में इस खिलाड़ी को अपनी टीम में शामिल कर लिया।
राजस्थान रॉयल्स ने युवा भारतीय क्रिकेटर देवदत्त पडिक्कल को भी सात दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए में खरीदा। आइए अब जानते हैं कि और किन खिलाड़ियों पर पैसों की बरसात हुई। आईपीएल में केकेआर के लिए खेल चुके नीतीश राणा को टीम ने रिटेन कर लिया है। राणा के लिए कई टीमों ने बड़ी बोलियां लगाई, लेकिन केकेआर ने उन्हें आठ करोड़ रुपए में खरीद लिया। धवन के बाद रविचंद्रन अश्विन की बोली लगी और उन्हें राजस्थान रॉयल्स ने पाँच करोड़ रुपए में खरीदा। दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी क्विंटन डिकॉक को आईपीएल में पहली बार आगाज कर रही लखनऊ की टीम ने खरीदा है। टीम ने खिलाड़ी के लिए छह दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए की बोली लगाई। लखनऊ ने मनीष पांडे को भी चार दशमलव छह करोड़ रुपए में खरीदा। एशेज सीरीज में अपने प्रदर्शन से लोहा मनवाने वाले ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज पैट कमिंस को कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने खरीदा है। पैट कमिंस को केकेआर ने सात दशमलव दो पाँच करोड़ रुपए में खरीदा। न्यूजीलैंड के क्रिकेटर ट्रेंट बोल्ट के लिए राजस्थान रॉयल्स और मुंबई इंडियंस के बीच बिडिंग वॉर हुई, लेकिन आखिरकार राजस्थान रॉयल्स ने बाजी मारी। टीम ने इस खिलाड़ी को आठ करोड़ रुपए में खरीदा। चेन्नई की टीम ने वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर खिलाड़ी ड्वेन ब्रावो को चार दशमलव चार करोड़ रुपए में खरीदा। इस बार 590 खिलाड़ियों की बिडिंग होगी। बेंगलुरु में यह नीलामी प्रक्रिया 12 और 13 फरवरी को आयोजित की गई है। बीसीसीआई के पास दुनिया भर से कुल 1214 खिलाड़ियों के आवेदन आए थे। इन 590 खिलाड़ियों में से 370 भारतीय हैं और बाकी 220 विदेशी खिलाड़ी हैं। इस सीजन की नीलामी में अफगानिस्तान के 17, ऑस्ट्रेलिया के सैंतालीस, बांग्लादेश के 5, इंग्लैंड के 24, आयरलैंड के 5, न्यूजीलैंड के 24, साउथ अफ्रीका के 33, श्रीलंका के 23, वेस्टइंडीज के 34, जिम्बाब्वे के एक, नेपाल के एक, अमेरिका के एक, नामीबिया के तीन और स्कॉटलैंड के एक खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं। लखनऊ और अहमदाबाद की टीमें पहली बार इस टूर्नामेंट में हिस्सा लेंगी। अब आईपीएल में शामिल होने वाली टीमों की संख्या आठ से बढ़ाकर दस कर दी गई है। ऐसी ही अन्य रोचक खबरों के लिए देखते रहिए खबरें इंडिया। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।